दिवाली चली गई और बहुत सारे जो वेस्ट सामान है ना, वो रह गए। तो क्या फ्रेंड्स आपने कभी पुराने दियों को सॉक्स पहना के देखा है? नहीं देखा तो अब ज़रूर देखिएगा। बहुत ही ज़बरदस्त टिप्स लेके आई हूँ और भी बहुत सारी टिप्स हैं जिनको आप यूज करके अपने बहुत सारे पैसे बचा सकते हो और ये सारी टिप्स आपकी kitchen में काम आने वाली हैं। जिस काम में आपको बहुत समय लगता था वो काम भी आपके easy हो जाएंगे, कम समय में हो जाएंगे। तो बहुत ही बढ़िया बढ़िया टिप्स हैं फ्रेंड्स, तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। इसके लिए हमने यहाँ सबसे पहले कैंडल ले ली है। तो दिवाली पर कैंडल लगाते हैं तो जब कैंडल लगाते हैं तो इस तरह से मोम है वो पिघल जाता है या फिर छोटी-छोटी इस तरह की कैंडल भी रह जाती हैं जिनको हम वेस्ट समझकर फेंक देते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, जैसे छोटी कैंडल रह गई है तो उसको आपको इस तरह से छोटा-छोटा कट कर लेना है। जितना आप बनाना चाहते हो उतना आप इसको ले सकते हो। अब यहाँ हमने ये गैस चूल्हा है, इसको जला लेंगे और इसके ऊपर हम रख देंगे एक दीपक। तो ये मैंने दीपक रख दिया है। फ्लेम है वो हमें मीडियम कर देनी है, मीडियम फ्लेम पर हमें इसको गर्म करना है। अब यहाँ इसमें मैं डाल रही हूँ मस्टर्ड ऑयल। तो ये देखिए इस दिए को मैं हाफ भर दूँगी मस्टर्ड ऑयल से। तो ये देखिए इस तरह से मैंने इसमें डाल दिया है। अब ये ऑयल है ना, इसको हम गर्म होने देंगे। तो ये देखिए ऑयल है वो गर्म हो चुका है, कुछ पकड़ लें इसको क्योंकि ये गिर सकता है। अब जो हमने मोम को आ, कट कट किया था ना, उस मोम को हमें इसमें डाल देना है। तो ये देखिए इस तरह से डाल दिया है। अब हमें इसको या तो चम्मच या फिर नाइफ की सहायता से इस तरह से थोड़ा सा हिला देना है। जैसे ही मोम पिघल जाएगा, ये देखिए मोम पिघल गया, फ्लेम ऑफ कर देंगे और अब हमें इसको ठंडा होने देना है। जब ठंडा हो जाएगा, जम जाएगा, तब हम आपको बताएंगे कि इसका आप कैसे और क्या यूज कर सकते हो। तो इसको हम अभी फ़िलहाल में साइड में रख देंगे। यहाँ हमने एक चीनी का डब्बा ले लिया है। अक्सर क्या होता है फ्रेंड्स, बहुत सी जगह चींटियाँ ज़्यादा होती हैं और चीनी के डब्बे में या फिर गुड़ में इस तरह से चींटियाँ लग जाती हैं। तो इसका आप क्या करोगे, इस तरह से एकदम साफ दिए दीपक ले लेना है और इसको हमें चीनी में अंदर डाल देना है। ये देखिए इस तरह से दीपक एकदम साफ़ होना चाहिए, आपको साफ़ कर लेना है अच्छे से और उसको सुखा लेना है। तो ये देखिए इस तरह से इसमें दबा देंगे और अब ना तो इस चीनी में मॉइस्चर रहेगा और ना ही आपकी चींटियाँ इसमें आएंगी। इस तरह से फिर आपको डब्बा लगा देना है। इसी तरह से आप इसमें चीनी भरते जाइएगा और यूज करते जाइएगा। नेक्स्ट यूजेज है, ये हमने लिया है नमक।
और इसी तरह से आपको एक दीपक ले लेना है, उसको अच्छे से साफ़ करना है और इसमें फिर नमक में हमें दबा देना है। इससे क्या होगा, नमक में सीलन नहीं आएगी, लेकिन अच्छे से अंदर तक दबा देना है, क्योंकि जैसे बारिश वारिश का मौसम हो, थोड़ी नमी होती है ना मौसम में, तो फिर इसमें सीलन आ जाती है और नमक है वो सीला सीला सा लगता है। तो इस तरह से आप इसमें दीपक डाल के रखोगे ना तो आपके नमक में कभी भी सीलन नहीं आएगी। फिर आप ढक्कन लगाकर रख सकते हो। नेक्स्ट यूजेज है, जैसे हम आटा छानते हैं तो आटे में जैसे इस तरह से गुठलियाँ आपको दिखेंगी तो आपको ज़ोर से हिलाना पड़ता है तब जाके ये गुठलियाँ हैं, या फिर हाथ से मसलनी पड़ेंगी तब जाके ये गुठलियाँ हटेंगी, या फिर आपको दोनों हाथ लगाने पड़ेंगे। तो इसमें क्या करेंगे, इस तरह से साफ दीपक ले लेना है और उसको आपको इसमें इस तरह से डाल देना है। और फिर जब आप इसको छानोगे ना तो अच्छे से छन जाएगा और आपको दूसरा हाथ लगाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी और जल्दी भी छनेगा। तो देख सकते हो एकदम एक भी इसमें गांठें नहीं रही हैं और अच्छे से छन भी गया है और समय भी आपका कम लगेगा, जल्दी छन जाएगा। तो इस तरह से आप इसका यूज कर सकते हो। नेक्स्ट है सिंक। सिंक में ज़्यादातर क्या है ना, जैसे नाइट में आप सो जाते हो तो कॉकरोच वगैरह या फिर कोई कीड़े वगैरह आ जाते हैं। तो आपको क्या करना है, एक दीपक ले लेना है पुराने वाला और उसको इस तरह से सिंक के ऊपर रख देना है। पानी बिल्कुल भी नहीं रुकेगा, देख सकते हो पानी भी आप यूज कर रहे हो तो पानी भी जा सकता है और इस तरह से आप उल्टा इसको रख सकते हो। तो इस तरह से आप पुराने दीपक को यूज कर सकते हो। नेक्स्ट स्टेप है ये, हमने एक ग्रेटर ले लिया है और एक हमने ले लिया है साबुन। साबुन आप कोई भी ले सकते हो, जो भी घर में अवेलेबल हो वो साबुन ले सकते हो जिसमें थोड़ी सी खुशबू हो। तो ये देखिए मैंने ये साबुन ले लिया है, इसको मैंने ग्रेट कर लिया। अब हम एक दीपक ले लेंगे और इसमें हमें ये साबुन है ये भर देना है। आप चाहो तो बड़ा दीपक भी ले सकते हो। तो ये देखिए इस तरह से हमने इसमें ये भर दिया है। अब हम ले लेंगे एक कपूर और इसको हमें हाथों से ही मसल जाता है, इस तरह से इसका पाउडर सा बना के इसमें डाल देना है और इसको अच्छे से मिला देना है। अब हम लेंगे कोई भी पुराना सॉक्स, लेकिन अच्छे से साफ़ होना चाहिए और इस तरह से आपको सॉक्स में ये दीपक है ये डाल देना है। तो ये देखिए दीपक को मैं सॉक्स पहना दूंगी, सीधा सीधा रखना है। और ये देखिए इस तरह से रखने के बाद आपको इस तरह से पकड़ना है और इसमें एक नॉट लगा देनी है, ये देखिए। और अब आप इसको जैसे अलमारी होती है ना, कपड़ों की अलमारी होती है, उसमें आप इसे कपड़ों के बीच में रख दीजिएगा। तो इसमें क्या है, आपके कपड़ों में पहली बात तो कोई कीड़ा वगैरह नहीं आएगा, जो बारीक वाले लग जाते हैं ना वो भी नहीं लगेगा और अलमारी में अच्छे से खुशबू भी बनी रहेगी, आपके कपड़ों में भी बढ़िया खुशबू आएगी। तो आप इसको इस तरह से यूज कर सकते हो।
इधर ये देखिए, ये जो हमने मोम का बनाया था ना, ये एकदम जम गया है, देख सकते हो। एक तरह से ये वैसलीन बन गई है। अब आपकी एड़ी या हाथ कितने भी फटे हुए हों, दो दिन में आपकी एड़ियाँ एकदम सॉफ्ट मुलायम हो जाएंगी और बिल्कुल भी नहीं फटेंगी। क्योंकि वैसे भी सर्दियों का मौसम आ रहा है और सर्दियों में क्या है ना फ्रेंड्स, एड़ियाँ हाथ फट जाते हैं क्योंकि हम ठंडे में काम करते हैं ना, तो इस वजह से। तो आप इसको यूज कर सकते हो। दो दिन ट्राई कीजिएगा, दो दिन नाइट में लगाकर सो, सोइएगा और मॉर्निंग में जब आप देखोगे ना तो आपके एकदम मुलायम सॉफ्ट हाथ पैर मिलेंगे और फिर आपके कभी भी नहीं फटेंगे। तो आप इन, इस, इस तरह से ये जो आ, कैंडल्स हैं इनको यूज कर सकते हो। आप वैसे भी तो इनको फेंक देते हो, तो इस तरह से आपकी एड़ियाँ हाथ एकदम सॉफ्ट और बहुत ही बढ़िया पूरी सर्दी रहेंगी। तो इस तरह से अच्छे से मल लेना है हाथों पैर, जहां आपका अगर मुंह भी फट रहा है तो मुंह पर भी लगा सकते हो, होठों पर भी लगा सकते हो। तो है ना फ्रेंड्स, बहुत ही ज़बरदस्त useful tips. नेक्स्ट हम लेते हैं बड़े वाला दीपक। तो यहाँ मैंने एक दीपक ले लिया है और अब हम इस फ्लेम को ऑन कर देंगे और इस पर हम ये दीपक रख देंगे। अब हमें इस दीपक को गर्म कर लेना है, लेकिन ध्यान रहे इतना गर्म करना जितना आप झेल सको। तो ये देखिए, ये मैंने गर्म कर लिया है। अब आप कोई टावल या रूमाल ले सकते हो और इसमें हमें इस तरह से लेना है और इस तरह से इसको ढक देना है। अब आपके कहीं भी अगर स्वेलिंग है या फिर कहीं पेन हो रहा है तो उस जगह को आप इससे सेक सकते हो और बेड पर बैठे बैठे सेक सकते हो, क्योंकि अब सर्दियों का मौसम आ रहा है तो आप खड़े खड़े कैसे सेकोगे। तो अगर कहीं पर भी आपको पेन है या फिर स्वेलिंग है तो उसको आप अब एक बार गर्म करके ले जाइए और फिर ये लॉन्ग टाइम तक गर्म रहेगा, इससे आप सेक सकते हो। अब आपको हॉट बैग वगैरह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। या फिर जो छोटे बच्चे होते हैं ना फ्रेंड्स, जैसे जिनके गले में दर्द होता है, कान के पीछे दर्द होता है या फिर पेट में दर्द है, तो इस तरह से आप इसको लेकर आराम से सेक सकते हो, वो भी बेड पर बैठे बैठे, बार बार आपको गर्म करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो है ना फ्रेंड्स, एक से बढ़कर एक टिप्स, तो इनको आप यूज कर सकते हो और बहुत सारे आप बेनिफिट्स उठा सकते हो, ढेर सारे आप पैसे भी बचा सकते हो इन टिप्स और tricks को यूज करके। तो फ्रेंड्स, हमारा वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो, यूजफुल लगा हो, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। शेयर ज़रूर कीजिएगा जिस हर कोई इसके बेनिफिट्स ले सके। तो फ्रेंड्स, शेयर कीजिएगा और लाइक में बिल्कुल भी कंजूसी ना कीजिएगा। अगर हमारे ये टिप्स आपको पसंद आए हों तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। कोई भी डाउट हो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। हमारा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।